Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ICC ACADEMY SUMMER T20 CUP की, जो कि मैच होगा यहाँ पर the vision shipping versus seven districts के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते एक बार कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको यहाँ से मिल जाएगा असम टी ट्वेंटी के वीडियोज़ मिल जाएंगे, इसके साथ साथ आपको यहाँ से ई सी एस टी टेन के वीडियोज़ मिल जाएंगे। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। बात करें इस मैच की तो ये मैच रात को नौ बजकर तीस मिनट पर टॉलरेंस ओवल्स अबू धाबी दुबई में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छी पिच है, तो अच्छे खासे रन बनते हुए नजर आएंगे। बाकी एवरेज स्कोर की बात करें तो 150 के प्लस मैंने मेंशन किया है, लेकिन यहाँ से 170, 80 या 200 तक भी स्कोर जा सकता है। चेजिंग रिकॉर्ड में अभी तक 10 मैच खेले गए, जहाँ पर दोनों ही आंकड़े इक्वली आंकड़े हैं, तो ये कुछ ज़्यादा मायने रखेंगे नहीं। बाकी बात करें यहाँ से टीम सबसे पहले टी वी एस की, तो टी वी एस की बात करें तो ऐसे शाकिब महमूद और ऐसे मोहम्मद नदीम दोनों ओपनिंग कर, अ, ओपनिंग करवाएंगे और रेगुलर बेसिस पर ये दोनों ही हर एक टूर्नामेंट में ये दोनों ही ओपनिंग करते हैं। अ, नदीम की बात करो तो लास्ट मैच के अंदर एक ही ओवर की गेंदबाजी की थी, लेकिन बैटिंग से 15 रन किए थे। बाकी ओवरऑल काफ़ी अच्छा, अ, ऑलराउंडर है, यहाँ से 107 मैच के अंदर 85 विकेट है, साथ में ऐसे बैटिंग भी काफ़ी तगड़ी करवा लेता है। एज अ प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा, इवन यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस है, इनको डेफिनेटली आपको कैप्टन या वाइस कैप्टन के तौर पर भी ट्राई कर सक-, अ, करना है। अ, शाकिब महमूद की बात करें तो थोड़े से इनकंसिस्टेंट है, यानी कि देखो लास्ट मैच के अंदर तो अच्छा परफॉर्मेंस, अ, रहा, लेकिन इनकी, अ, एक खासियत मैंने, मैंने नोटिस की हुई है तब तक के लिए, अगर मेरी, अ, फीलिंग के अनुसार या फिर मेरे अकॉर्डिंग देखो तो ये इनका क्या है ना, शाकिब महमूद का, वो हर एक टूर्नामेंट के अंदर पहली एक के एक या दो मैच में ही चलते हैं, इसके बाद कभी चलते नहीं है। तो ये मेरा लॉजिक है, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग इनको चेंज करना, अ, इनको लेना चाहो तो ले सकते हो, शायद मैं अपनी टीम के अंदर लेके ना जाऊँ। बाकी लास्ट मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस दिया था तो उसके बेसिस पर आप लोग इनको ट्राई भी कर सकते हो। अ, बात करें ऐसे अली आबिद की, तो अली आबिद तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। देखो लास्ट मैच के अंदर सिर्फ 6 रन करवा पाए, लेकिन बैटिंग सेक्शन से आपको इससे अच्छी और कोई चॉइस मिलने वाली भी नहीं है। ज़्यादा ऑप्शन है नहीं बैटिंग सेक्शन से, करीबन 36 के एवरेज से ऐसे 3202 रन किए और वैसे भी प्लेयर्स भी काफ़ी तगड़ा है, इनके ऊपर भरोसा करना चाहे इनको जरूर लेके जाना है। नासिर फराद ने लास्ट मैच के अंदर 31 रन किए, बाकी ओवरऑल 7 मैच के अंदर 94 रन है, साथ में 3 विकेट है, तो इनको डिफरेंस में थोड़ा सा रिस्की खेलो तभी लेके जाएगा। आ, बाकी बात करें ऐसे जवाद गनी की, जवाद गनी भी थोड़े से इनकंसिस्टेंट है, लेकिन एक बात अच्छी रही कि लास्ट मैच के अंदर 4 ओवर्स की पूरी गेंदबाजी की, हालांकि।
रेगुलर बेसिस पर चार ओवर्स करवाएंगे नहीं, प्लस बैटिंग से भी कभी कभी नीचे भी चले जाते हैं, ऐसे सातवें आठवें नंबर पर भी बैटिंग करवा लेते हैं। हालांकि कभी कभी वो वन डाउन भी आ जाते हैं, तो ये भी थो, थोड़े से डाउटेबल या फिर इनप्रेडिक्टेबल प्लेयर है यहाँ से जवाद गनी, तो इनको भी डिफरेंशियल में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी ऐसे फयाज अहमद को आप लोग ट्राई कर सकते हो, लास्ट मैच के अंदर ज़्यादा ओवर्स करवाई नहीं, लेकिन अभी इनको स्मॉल लीग में लेके जाना थोड़ा सा रिस्की रहेगा, हालांकि इनके ऊपर आप भरोसा कर सकते हो। एक सौ सत्रह मैच के अंदर एक सौ अड़तालीस विकेट है। तो देखो लास्ट मैच के अंदर यहाँ से जवाद गनी ने चार ओवर्स की, तो यहाँ से इन्होंने फयाज अहमद ने ओवर्स नहीं करवाई। हो सकता है अगली मैच के अंदर जवाद गनी आपको ओवर्स करते हुए नजर ना आए और ऐसे फैयाज अहमद चार ओवर्स पूरी करवा ले, ऐसा कुछ हो सकता है, ये प्रेडिक्शन है। ऐसा हो जरूरी नहीं है कि ऐसा हो ही होगा ही, ऐसा हो सकता है, ऐसा मैंने बोल दिया है। तो ये दोनों में से एक चीज़ हो सकती है, तो दोनों में से किसी एक प्लेयर को आपको डिफरेंस में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी वाहिद अहमद की बात करो तो लास्ट मैच के अंदर दस रन की, बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड अच्छे हैं, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है, तो इनको रिस्क के तौर पर ही लेना पड़ेगा, स्मॉल लीग के लिए थोड़े से रिस्की रहेंगे। शाहबाज अली वैसे और काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे रहा, दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई। बाकी एक सौ सतहत्तर मैच के अंदर एक सौ इक्यानवे विकेट है, तो इनको भी डिफरेंस में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी उमर अरशद की बात करो तो इनको लेने का कोई मतलब बनता नहीं, वैसे दिखेंगे आपको विकेट कीपिंग सेक्शन से, और बैटिंग ऑर्डर वो हमेशा से हर एक टूर्नामेंट के अंदर वो आठवें नंबर नौवें नंबर पर ही खेलने के लिए आते हैं, तो इनको लेने का अभी के लिए कोई मतलब बनता नहीं है। सज्जाद मलिक को ट्राई करिएगा, लास्ट मैच के अंदर उन्होंने ओवर्स नहीं करवाई, जो कि बहुत ही शॉकिंग था, क्योंकि ये रेगुलर बेसिस पर एक अच्छे खासे गेंदबाज है यहाँ से, लेकिन लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं करवाए, लेकिन आगे आपको चार ओवर्स पूरी करवाते हुए नजर आ सकते हैं। इवन सज्जाद मलिक को मैं अपनी टीम के अंदर जरूर शामिल करूंगा। यहाँ से इराद अली के ऊपर भरोसा कर सकते हो, ये भी कभी भी यहाँ से दो तीन विकेट एक साथ में निकाल सकता है। बाकी बेंच की बात करूँ तो बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टैट्स आपको telegram channel पर मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो आइए चलिए बात करते हैं ऐसी टीम सेवन डिस्ट्रिक्ट्स की, दो मैच खेली, दोनों ही मैच यहाँ से जीतती हुई आ रही है। ओपनिंग यहाँ से मोहम्मद शागिर और यहाँ से शहजाद अली दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। और एज अ प्लेयर की बात करूँ तो Shahzad Ali very important pick रहेंगे। मोहम्मद शागिर थोड़े से आउट ऑफ फॉर्म है, तो इनको डिफरेंस में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, थोड़ी सी रिस्की टीम बनाओ तो ट्राई करेगा। स्मॉल लीग के अंदर शायद मैं प्रीफर ना करूँ। बाकी फरमान अली की बात करूँ तो बत्तीस रन लास्ट मैच के अंदर किए, और वैसे भी विकेट कीपिंग सेक्शन में I think सबसे बेस्ट पिक यहाँ से फरमान अली रहने वाले, तो इनको डेफिनेटली लेके जाएंगे। हैदर अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तो इनके ऊपर आप भरोसा कर सकते हो। लास्ट मैच के अंदर तीस रन की एक अच्छी पारी खेली। बाकी ओवरऑल सत्तावन मैच के अंदर करीबन बीस की वजह से आठ सौ सड़सठ यानी कि एट सिक्स सेवन रन किए हुए हैं। मोहम्मद फारूक की बात करें तो एज अ प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा, इवन यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए अच्छी चॉइस है। पहली मैच के अंदर तीन विकेट निकाल लिया तो दूसरी मैच के अंदर अट्ठाईस रन और साथ में चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट भी निकाला। तो एज अ प्लेयर काफ़ी अच्छे पिक रहेंगे। ऐसे इनको इनको आप लोग as a captain vice captain के तौर पर ट्राई करोगे। वैसे ज़्यादातर पब्लिक इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन करती हुई आ भी सकती है। मोहम्मद शागिर खान भी एक अच्छी चॉइस है कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए, ये भी आपको ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देते हुए हर एक मैच के अंदर नजर आ सकते हैं। तो ये भी डेफिनेट ये भी अच्छी पिक है। यहाँ से अब्दुल गफ्फार एक अच्छी चॉइस है कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए। और यहाँ से ये तीनों प्लेयर्स में से किसी को भी आप कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो, इवन स्मॉल लीग हो या फिर यहाँ से ग्रैंड लीग, ये तीनों ही प्लेयर्स आपके लिए बेस्ट पिक रहेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए। इस टीम की बात करूँ तो Mohammad Zameer as a player आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए, दोनों ही मैच के अंदर विकेट निकालते हुए आ रहे हैं, इवन चार ओवर्स पूरी करवा रहे हैं, तो इनको आप लोग जरूर लेके जाएंगे। वहाब हसन ओके ओके रहेंगे, इनको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। नवीद हैदर को आपको ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। अजमल खान को ट्राई कर सकते हो, दोनों ही मैच के अंदर विकेट निकालते आ रहे हो, ऐसे टीम की कैप्टनशिप भी करवा रहा है, तो इनको लेना चाहो तो ले सकते हो। स्टार्टिंग में ऐसे अब्दुल गफ्फार और यहाँ से अजमल अजमल खान रहेंगे और डेथ ओवर्स में से अब्दुल गफ्फार के साथ ऐसे जमीर रहेंगे। तो बॉलर्स की बात करो तो अब्दुल गफ्फार तो इंपॉर्टेंस है, इवन ऐसे जमीर को ट्राई करना चाहो तो वो इनको आपको लेके जाना है। बात करूँ बेंच की तो बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टैट्स आपको telegram channel पर मिलेंगे, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रहेगी, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। तो बात करूँ ऐसे विकेट कीपिंग सेक्शन की तो ऐसे फरमान अली हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हैं ना, ऐसे वहाद वाहिद अहमद को ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी उमर अरशद काफ़ी नीचे बैटिंग करते हैं तो इनको मैं स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल प्रीफर नहीं करूँगा। और बैटिंग सेक्शन की बात की जाए तो ऐसे अली आबिद रहेंगे, इनके साथ यहाँ से शहजाद अली को मैंने लिया है और इनके साथ साथ यहाँ से सज्जाद मलुक और यहाँ से मोहम्मद नदीम मेरी टीम के अंदर रहेंगे, जिनका सिलेक्शन काफ़ी कम है, तो आप लोग सेफ जाना चाहो तो अपने अकॉर्डिंग चेंजेस कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। बाकी यहाँ से और चॉइस ऐसे एन फराज को भी ट्राई कर सकते हो, अच्छा प्लेयर है। ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे फारूक मोहम्मद और यहाँ से एक गफ्फार को मैंने लिया है। यहाँ से मैंने ड्रॉप किया है शाकिब महमूद को। आप आप लोग सेफ जाना चाहो तो ऐसे शाकिब महमूद को ले सकते हो, किन की जगह पर, ऐसे मोहम्मद नदीम की जगह पर। बॉलिंग सेक्शन में ऐसे मोहम्मद शागिर खान, इनके साथ यहाँ से एस अली, इनका सिलेक्शन काफ़ी कम है, लेकिन ये भाई साहब की बात करूँ तो ये कभी भी यहाँ से पलटवार कर सकते हैं, इसके लिए मैंने इनको लिया हुआ है। ऐसे इराद अली का भी काफ़ी कम सिलेक्शन है, लेकिन ये भाई साहब कभी भी ऐसे तीन से चार विकेट निकाल सकते हैं। तो आप लोग अगर सेफ जाना चाहते हैं फैयाद अहमद को ट्राई कर सकते हो, दोनों में से किसी एक प्लेयर को ड्रॉप करके, या तो आप इराद अली को ड्रॉप करिएगा या फिर एस अली को। लेकिन I think अगर दोनों में से किसी एक को ड्रॉप करना है तो यहाँ से आप लोग यहाँ से इराद अली को ड्रॉप करिएगा, शहजाद अली आपकी टीम के अंदर रहना चाहिए। बाकी ऐसे मोहम्मद जमीर हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। बाकी अभी के लिए टीम की बात करूँ तो टीम मेरी कुछ इस तरह से रहेगी। कैप्टन रहेंगे यहाँ से अब्दुल गफ्फार और वाइस कैप्टन की बात करूँ तो वाइस कैप्टन के तौर पर मैंने यहाँ से मोहम्मद नदीम को वाइस कैप्टनशिप दी हुई है, जो कि बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। आप लोग सेफ जाना चाहो तो यहाँ से शाकिब महमूद को ले सकते हो, उनको वाइस कैप्टनशिप दे सकते हो। और बाकी ऑप्शंस की बात करते हैं, ऐसे मोहम्मद शागिर खान है, यहाँ से फैयाज़, यहाँ से फारूक मोहम्मद है, ये दोनों प्लेयर्स को आप लोग एज अ वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी कैप्टन अब्दुल गफ्फार को ही रखना है। तो अभी के लिए मेरी टीम को जिस तरह से रहेगी, याद रहे कि डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको कहाँ पर मिलेगी तो फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम में, फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है direct F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। और एक बात है कि ऐसा जरूरी नहीं है कि हम लोग यहाँ से जो टीम शेयर करते आप उसी टीम से खेलिएगा, आप अपने अकॉर्डिंग और अपने गट फीलिंग के अनुसार भी कुछ चेंजेस करना चाहो तो करना, क्योंकि ऐसा हमारा क्या है ना, हम लोग यहाँ से सेफ टीम देते हैं, जो कि कभी-कभी यहाँ से उलटफार भी हो सकता है। तो ऐसा देखो कंडीशन ऐसे फैंटासी टीमें हमेशा रिस्की हो सके तो अपनी टीम अपने अकॉर्डिंग ऐसे चेंजेस जरूर करिएगा। बाकी वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आपको लाइक और शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ से आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नई सरप्राइज वीडियो के साथ, तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।